दोस्तों औल एक्जाम गाइड गुरू के यूटूब चैनल पर मैं सुजीत पांडिया आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों एक हजार आपको MCQ बोले थे जीके के तो एक हजार MCQ का ये आपका पार्ट दो है इसमें भी आपको सुपर फास्ट सो MCQ मिलने वाले हैं जीके के मिक्स MCQ रहेंगे इतिहास भी है पॉलिटी भी है जियोग्राफी भी है एकोनोमे भी है साइंस भी है ठीक है तो सभी कॉशन मिक्स कॉशन है अच्छे लेवल की कॉशन है जो कि आपको एक्जाम में आ सकते हैं दोस्तों आपको थोड़ा आपको सौ में से केवल और केवल साथ फ्रशन सही करने का साथ या पचास प्रशन सही कर रही है मतलब आपकी तैयारी अच्छी है स्टाट करते हैं वीडियो को बिना देर के हुए मुझ पर पड़ी लाठियां भारत में ब्रिटिस शाशन के ताबूत पर आखरी कील साबित आपका लाला लाचपत राय जी सही आंसर हो जाएगा इस प्रशन के लिए कौशन नमर दो देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है इसमें लिखा हुआ है पिस्तॉल और बं इनकलाप नहीं लाते बल्कि इनकलाप की तलवार विचारों की शान पर तेज होती है और यही चीज थी जिसे हम प्रकट करना चाहते थे यह वाक्य किस सोतंता सेनानी से संबने थे तो यह जो है यह आपका भगत सिंग किस से संबने थे वर्स 1774 में प्रसिद रोहिला युद रोहिला को अवद के किस नवाब ने हराया था तो रोहिला युद में रोहिला को अवद के सुजा उद्दौला ने हराया था ओप्शन नमबर भी सुजा उद्दौला सही आंसर हो जाएगा कौशन नमबर पांच हल्दी घाटी के युद्ध में किस समराट की सेना ने महराना प्रताप से युद्ध किया था तो हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर की सेना ने महराना प्रताप जी से युद्ध किया था बढ़ते हैं कौशन नमबर शे की तरफ इसमें आपसे पूछा गया है प्रतापगड की लड़ाई में चत्रपती सिवाजी द्वारा निमलकितम से कौन मारा गया था तो चत्रपती सिवाजी ने किसको मार गिराय था अफजल खान को ऑप्शन नमबर भी अफजल खान सही आंस फें आपकी मौरे सामराज के समय की गोफाएं है कौशन नमबर देखे आठ इसमें आपसे पूछा गया है निमलकितम से किसे राजा के शाषनकाल के दोरान चीनी यात्री जुआन जैंग भारत आया था तो जुआन जैंग कब आया था ये आया था आपका हर्ष वर्धन के स में आया था बढ़ते कॉशन नमबर 9 की तरफ पौवर्टी एंड अन बृतिस रूल इन इंडिया पुस्तक निमलिकितम से किस न लिखी है तो पौवर्टी एंड अन बृतिस रूल इन इंडिया यह पुस्तक लिखी गई है दादा भाई नौरोजी की ऑप्शन नमबर ए रंग पट्टम किला डैश में आवस्तित है तो स्री रंग पट्टम किला जो है वो है आपका यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नमबर इतने हैं कॉशन नमबर 11 और यह कॉशन आपके लिए है मतलब इस कॉशन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताना है आपको बताना है कि स्री रंग पट्टम किला डैश में इस्तित हैं आपके सामने है केरल तेलंगाना तमिलनाडु करनाटक स्री परशने का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बताएंगे मुझे कॉशन नमबर 12 देखिए निम्दलेकित में से किसी आदर पूर्वक भारत का वयो व्रद्पुरुस कहा जाता है तो वयो व्रद्पुरुस जो है दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है ऑप्शन न से आनसर हो जाएगा अगले कॉशन में आपसे पूँछा गया निम्दलेकित में से किसने छे Isso A drying में हर्ष वर्दन को हराया था То this आप्ष नमबर अफ्रिका में एम्बूलेंस सेवाओ के योगदान के लिए केसर ए हिंद से सम्मानित किया गया था सिंपल सा है केसर ए हिंद किसको दिया गया था तो केसर ए हिंद जो अवोड दिया गया था वो महात्मा गानी जी को दिया गया था और इन्हों ने ये केसार रेहिंद नामक संबान पुरुसकार लोटा दिया था अब आप कमेंट करके बताओ केसार रेहिंद पुरुसकार क्यों लोटा दिया था उनके द्वारा था ये संबान घाधिishes अगला कॉशन नपर 17, निम्न मैसें कौन सी गुफा महराश्टर में इस्तिंत थै तो महराश्टर में आपकी यहाँ पर जो आप्षण दिये का है एलूरा गुफा इस्तित है कमेंट करके बता önवर नाथ की गुफा किस राज्य व्पिक्रा अमर नाथ की गुफा option number C से ही answer हो जाएगा बढ़तें question number 19 की तरब विक्रम शिला विश्व अधाले की स्थापना डैश ने की थी तो विक्रम शिला विश्व अधाले की स्थापना धर्म पाल ने की थी option number C यहाँ पर धर्म पाल राइट answer हो जाएगा question number 20 देख लेते हैं कोहरा एक उधारन है किसका तो कोहरा जो है वो उधारन है आपका गैस में परिछिप्त द्रव का option number B गैस में परिछिप्त द्रव होता है कोहरा बढ़तें कौशन नमबर 22 की तरफ इसमें आपसे पूछा गया है कि निम्न मैसे वह सागर कौन सा है जो भूबद्ध है तो तो गुजारो गुजरात में, option नमर C, सही आंसर हो जाएगा गुजरात, बढ़ते हैं, question नमर 24 की तरफ, इसमें आप से पूछा गया है, भिलाई, मिलाई नहीं है, ये भिलाई है, ठीक है, मा नहीं है, वो भा है, भिलाई इस पात सहयंत का निर्मार किसके सयोग से किया गया तो भिलाई इस पात सहयोग, जो है, ये सोवियत संग के सयोग से किया गया था, आपको बताना है, भिलाई कहां पर है, किस राज्य में है, आपको मैं दो आप्शन देता हूँ, मद्रप्रदेश और 36 गड़, comment वक्सर में comment करके बता, ये भिलाई कहां पर है, मद्रप्रदे कलकत्ता हावडा को भी कहा जाता है, दिल्ली नई दिल्ली, ट्विन सिटी नहीं है, ऑप्शन नमर डी यहाँ पर इस प्रशन के लिए राइट आंसर हो जाएगा, बढ़ते कॉशन नमर 26 इस पर पूछा गया है आपसे, निम्दल कितम से कौन सा सौर परिवार से संबनित न नहीं होती है, तो बुद्ध ग्रह के एक भी उपग्रह नहीं है, जीरो उपग्रह राइट आंसर हो जाएगा, आपको मुझे कमेंट करके बताना है, शनी ग्रह के उपग्रहों की संख्या, जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनसे बन जाएगा, वो जरू कमेंट करके बताना, question number 28 उसमें पूछा गया है सुनामी बनने का कारण क्या है तो सुनामी बनने का जो कारण होता है वो होता है आपका, भुकंप वो भी कहां पर समुध्र में जो भुकंप उठते हैं, उससे लहरे उठती हैं और सुनामी बनती है, ठीक है तो भूकंप है याए रखना समुद्र में समुद्र तल परिवर्तन नहीं है यह मतलगा देना, कई लोग समुद्र सोचके यह लगा देगे, भूकंप ही होता है बस समुद्र में भूकंप होता है अगला कौशन देखिए, कौशन नमर 39 तो ट्रांस साइवेरियन रेलवे पश्चिम में डैस को पूर्व में जोड़ती है बताइए तो ट्रांस साइवेरियन रेलवे लाइन बहुत ज़्यादा फेमस है ये सेंट पीटर्स बर्क को ब्लांडी वोस्टक से जोड़ती है option number D यहाँ पर सही answer हो जागा सेंट पीटर्स बर्क को ब्लांडी वोस्टक से जोड़ती है अगला question देखिए स्वेत कोईला किसको कहा जाता है तो स्वेत कोईला कहा जाता है आपका option number B जल विद्धुत को जल विद्धुत से भी हम produce कर सकते हैं energy तो स्वेत कोईला कहा जाता है अगला question देखिए smoke एक मिश्टन है किस चीज़ का तो smoke जो होता है वो धूमर और कोहले का मिश्टन होता है option number D यहाँ पर smoke के लिए सही answer हो जाएगा question number 32 देखिए पश्चिमी यूरोप का तापमान बढ़ाने के लिए कौन सी धारा उत्तरदाई होती है तो पश्चिमी यूरोप में जो तापमान बढ़ता है उसके लिए गल्फ इस्ट्रीम उत्तरदाई होती है बहुत बारी caution एक्जाम में पूछा गया है option number V सही answer है caution number 33 देख लिजिए उत्तरी द्रुप में भारत के अनुसंदान केंदर का नाम बताईए उत्तरी द्रुप में जो भारत का अनुसंदान केंदर है उसका नाम है हिमादरी option number C हिमादरी यहाँ पर सही answer हो जाएगा caution number 34 इसमें आप से पूछा गया है निम्न लिकित में से कौन सा भारत का सबस्वे अधिक आद्रिस्तान है तो आद्रिस्तान यहाँ पर जो options में दिएगा है उसमें से आप सभी को पता है मौसिन राम, मौसिन राम दोनों चीज़ सही है मौसिन राम भी बोलते हैं कई लोग मौसिन राम भी बोलते है option number D right answer हो जाएगा अब आपके लिए caution बहुत ही प्यारा बहुत ही अच्छा caution है आपको मुझे comment करके बताना है कि मौसिन राम किस राज्य में पढ़ता है बिल्कुल simple caution है प्लीज यदि आप लोग वीडियो देख रहे हो जरू comment करके बताना जो जो वीडियो देख रहे है मौसिन राम किस राज्य में पढ़ता है इस प्रशनिका आंसर comment box में comment करके बताना caution नमबर अगला देखिए इसमें पूछा गया है वर्ष में 50 cm से कम वर्षा वाला च्छेतर कौन सा है जहांपर 50 cm से भी कम वर्षा होती है तो यह जो छेतर है यह है आपका लेह अब लेह काश्मीर में नहीं है वह यह लद्दाक अलग से बन गया है तो लद्दाक लेह लद्दाक ठीक है लेह में होती बस इतना याद रखो ठीक है अब यह 370 हड़ गई है काश्मी जम्मू काश्मीर अलग हो गया लद्दाक अलग हो गया तो लेह कहां है लद्दाक में option number B यहाँ पर सही answer हो जाएगा अगला question देखिए यह रहा आपकी screen पर इस question में आप से पूछा गया है कि केरल की मौन घाटी जिसको silent valley भी बोलते हैं आप लोग नेंगलिस में silent valley silent valley सुना होगा इसके लिए बताइए तो इसके लिए जो है मैं पादपों तथा प्राणियों की दुरलब प्रजातियां पाई जाती हैं बहुत ज्यादा famous है silent valley पादपों और प्राणियों की दुरलब प्रजातियों के लिए अगला question देखिए यह एक मात्र century है जहां काश्मीरी महाम्रग पाए जाता है तो एक मात्र century है डाची गाम जहां पर काश्मीरी महाम्रग पाए जाता है option number B यहां पर सही आंसर हो जाएगा बढ़ते question number 38 की तरफ काजी रंगा नैशनल पार्क इस्थित है प्रसिद्ध है कि इस के लिए तो काजी रंगा नैशनल पार्क आप सभी को पता है गैंडे के लिए या एक सिंग वाली गैंडे के लिए प्रसिद्ध है option number A यहां पर सही आंसर हो जाएगा कॉशन number 29 देख लेते हैं भारत में फचलों के सकल 6 रुफल में से खादानों का 6 रुफल कितना है तो भारत में खादानों का 6 रुफल 60 से 70 प्रतीशत option number B यहां पर सही आंसर हो जाएगा बढ़तें कॉशन नमबर 40 की तरफ इसमें आपसे पूछा गया है विश्वेश्वरया आयरन एंड इस्टी लिमिटेड कहां पर इस्तित है तो विश्वेश्वरया आयरन एंड इस्टी लिमिटेड भद्रावती में इस्तित है option number भी भद्रावती यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा question number 41 देखिए निम्न मैंसे डैस एक कमजोर बल है तो कमजोर बल आपको बता दें गृत्तवा करशन बल बहुत कमजोर है गती बल द्रव्यमान और लगूरेंज बल अच्छा है नहीं तो साप बन के चलते हैं रेंग रेंग के अगला caution देखिए यह आपकी स्क्रीन पर ब्रह्मान्ड में किनी दो निकायों के बीच गृत्तवा करशन बल पर निर्वर नहीं करता तो ब्रह्मान्ड में किसी दो निकायों के बीच यदि उनके द्रव्यमान का योग गृत्वा कशन बल पर निर्वन नहीं करता option बढ़ी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा question बढ़ी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा दो वस्तुओं के बीच की दूरी को यदि दोगना कर दिया जाए तो इन दौनों के बीच के बल पर क्या परहौँ पड़ेगा यदि दूरी आप दोगनी कर दोगे तो जो बल होगा वो गृत्विय बल चार के गुणन फल से कम हो जाएगा जितना दूर रहेगा उतना कम हो जाएगा ठीक है याद रखिएगा अगला कॉशन देखिए ये आपकी स्क्रीन पर पूछा गया है आपसे ब्रह्मांड में प्रत्यक वस्तू एक अन्य वस्तू को एक बल के साथ आकर्शित करती है जो डैश के वर्ग के विपरीत अनुपातिक है तो ब्रह्मांड में हर वस्तू एक दूरी के विपरीत अनुपातिक है मतलब दूरी बढ़ती जाएगी तो आकर्शित कम करेगा दूरी घटी जाएगी तो आकर्शित करेगा उसको गृत्तू आकर्शन बल बोलते हैं भाई साहब और अभी थोड़े पहले पढ़ा था कि दूरी बढ़ेगी दूरी पर इसका विपरीत प्रभाव पढ़ता है दूर जितना जाओगे उतना कम होते जाएगा जितना पास आओगे उतना बढ़ता जाएगा ब्रह्मान की प्रतेक वस्तू दूसरी वस्तू को एक बल द्वारा कर्शित करती है जो डैश के समानुपाती होता है किसके समानुपाती होगा त ज़िदी दो वस्तूं के द्रवेमान को तीन गुना कर दिया जाएं। तो दोनों वस्तूं के बीच का बल कैसा हो जाएगा। द्रवेमान बढ़ाओगे तो बल पर क्या परण पड़ेगा रचाथी तो बल नौगुना हो जाएगा। आपको बताना प्रत्वी पर गृत्व का मान कितना है गृत्व करशन का माल क्या है जी का मान बताई ये कुल म्राकि ग्रैविटी का मान क्या है एक्जाम में कई बार पूछा गया है जो इंटेलिएंट बच्चे होंगे उनसे याद होगा उनको बन जाएगा गृत्व करशन वस्तुओं के वीच मौजूद होता है परन्तु इसे तब तक महसूस नहीं किया सकता जब तक वस्तुओं का द्रबिमान बहुत अधिक जैसे की ग्रहों में नहीं होता तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा प्रत्येक और हरे ग्रहों में नहीं होता ऑप्शन नमबर बी राइ अंसर हो जाएगा नहीं पता तो स्क्रीन शॉट ले ले कुछ कॉशन ऐसे होंगे जो आपको समझ में भी नहीं आ रहे होंगे तो स्क्रीन शॉट जरू ले ले लेना उन्हें प्रशनों का अगले कॉशन पूचा गया है कि भारत का सबसे उंचा जल प्रपात या जहरना कौ ऄहरी है ऑप्षिन के अनुसार आपको अंसर लगानाई ठीक है अभी कमेंट करके बताओ अभी का हाल फिलाल में सबसे उंचा जल प्रपात कौन सा यही है चेंज हो गया जेखते में किसको पता है सबसे उंचा जल प्रपात भारत का त्बज से निकलने वाली वह कौन सी यहां पर सही आंसर है कौशन नंबर देखिए 54 भारत के किस राज्य मैं गारु खासी परवस्रेंगी यह हमारा नॉर्ट इस्ट में है मेघाले में ओप्षे नंबर भी मेघाले में सही आंसर हो जाएगा कमेंट करके मेघाले के सीम का नाम बताइए देखते हैं किस किस को पता है मेग हाला है कि सीम का नाम कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जरू बताइएगा कॉशन देखिए पचपन निम्द लिगत में से कौन सा जुआला मुखी के सबसे विस्पोटक प्रकार का उधारन है तो यहाँ पर जो ऑप्चन देखिए उसमें से आपका जो है काल डेरा कुंड जुआला मुखी सबसे विस्पोटक प्रकार का जुआला मुखी कहलाता है अगला कॉशन देखिए पूर्व में भारत की सीमा किन के देशों से लगती है तो पूर्व में भारत की सीमा एक तो लगती है म्यानमार से और एक तो लगती है बांगलादेश से option number D सही आंसर हो जाएगा पूर्व में म्यानमार और बांगलादेश अगला question देखिए कौन सा भारती परवत विशाल का पिरामिट जैसा दिखाई देता है तथा इसका एक समतल सिखर चेतर तथा दो चोटिया है तो विशाल का पिरामिट जैसा दिखाई देता है कामित परवत इस पर समतल सिखर है और दो चोटिया है option number B यहाँ पर कामित परवत सही आंसर हो जाएगा question number 59 2011 की जनगर्णा के अनुसार भारत का सबसे कम आबादी वाला राजी कौन सा है तो सबसे कम आबादी है सिक्किम में option number D सिक्किम सही आंसर हो जाएगा 2011 की जनगर्णा के अनुसार question number 59 कौन सा ग्रह सल्फ्यूरिक एसड के घने सफेद और पीले बादलों से बना है तो वो ग्रह आपका शुक्र ग्रह जो की सल्फ्यूरिक एसड के घने सफेद और पीले बादलों से बना हुआ है option number C यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सुक्र ग्रह में है ये बादल कौशन नमबर देखिए 60 कौन सा उपकरण भूकम्प के दोरान सता पर पहुचने वाली तरंगों को मापता है तो उसका नाम है आपका सीस्मोग्राफ कल के वीडियो मैंने ये पूछा भी था कि भूकम्प को किस से मापा जाता है उप्शन नमबर सीस्मोग्राफ से आंसर है कौशन नमबर देखिए 61 इसमें पूछा गया है लाखों साल पहले भारती उप महादीप मुक्य भूमी से अलग हो गया था इसे किस माह सागर के नाम से जाना जाता है तो उस समय था ये टैथिस सागर ऑप्शन नमबर दी टैथिस महा सागर राइट आंसर हो जाएगा बढ़तें कौशन नमबर 62 की दरब निम्द लिकितम से कौन सा भारती राज जिसकी सीमा नेपाल से नहीं लगती है बताइए कौन सा राज है तो आपको बता दें यहाँ पर आपका पश्यम बंगाल की लगती है नेपाल से सीमा लगती है उत्राखंड की भी लगती है और सिक्यम की भी असम की सीमा नहीं लगती नेपाल से ऑप्शन नमबर 63 देखिए निम्द लिकितम से कौन सी परत हमारे वाई मंडल की उपरी सीमा है जो थर्मो स्पेर के उपर से लेकर 10,000 किलो मीटर तक फैली हुई है तो थर्मो स्पेर के ज़ेश्ट उपर फैली हुई है आपकी बाह मंडल जिसको एक्सो स्पेर बोलते हैं option number C बाह मंडल राइट आंसर हो जाएगा question number 64 इसमें पूछा गया है निम्नल कितम से किस हिमालई छित्र को शिवालिक के नाम से भी जाने जाता है तो शिवालिक कहलाता है बाह हिमालई option number D शिवालिक कहलाता है बाह हिमालई question number 65 निम्नल कितम से क्या रवी की एक फसल है तो यहाँपर option दिये जुआर, तुवर, बाजरा और गयहू रवी की फसल कौन सी है? जुआर, तुवर, बाजरा और गयहू में से रवी की फसल तो रवी की फसल हो जाएगा आपका यहाँ पर option number D गयहू को रवी की फसल है गयहू ठीक है option number D right answer है अगला question देखी question number 66 निम्दल कितमे से कौन सा दर्रा पीर पंजाल परवत संखला से होकर मनाली और लेह को सडक मार्ग से जोड़ता है तो मनाली और लेह को जोड़ता है रोहतांग दर्रा option number B रोहतांग दर्रा right answer हो जाएगा question number 267 ठार रेगिस्तान जिसे great Indian desert भी कहा जाता है یہ कि पहाड 반range के पहाडियों के पशिमी सीमान्त की और क्या इ्स्थित है तो पशिमी सीमान्त की और ठार के र畎गिस्तान के अरावली पर्वत माला इस्थित है option number D अरावली पर्वत माला अगला question देखी इसमें पूछा गया है यह आपके लद्दाख परवत माला में सामिल है option number C सही आंसर हो जाएगा लद्दाख परवत माला अगला question देखिए 69 question number 2011 की जंगर्णा के अनुसार निम्न मैंसे कौन सा राज भारत में सबसे अधिक घनी आवादी वाला राज था तो सबसे ज़्यादा घनी आवादी बिहार में है option number A एक बिहारी सब परभारी राइट आंसर हो जाएगा अगला question देखिए question number 70 2017 में भारत और चीन के मद्द डोकलाम पर छेतरी व्याद होगा था आप सब को पता है डोकलाम व्याद यह है कौन कौन से देश इस कौने में है डोकलाम में तो डोकलाम में आपका लगता है भूतान सिक्किम और चीन option number B यहाँ पर सबसे घना होता है और इस चेतर में लगबग सभी मौसम होते है तो यह कौन सी परत होती है यह होती है आपकी ट्रोपो इस पर जिसको छोब मंडल कहते है यहीं पर वायू मंडल है छोब मंडल में ही है अगला कौश्चन देखे साल सागोन नीम सीसम जो की फरनीचर वगएरा के लिए यूज होते है परिवहन वगएरा के लिए जैसी सक्त रखड़ी वाले वरक्ष किस प्रकार के वन में पाई जाते है तो यह सब जो है यह पाई जाते है आपके ऑप्शन नमबर B किसमें ट्रोपिकल जो है डिसीस फोरेश्ट ऑप्शन नमबर B यहाँ पर इस प्रशने के लिए सही आंसर हो जाए गा बढ़ते हैं अगले कॉशन की तरफ अगले कॉशन में आपसे पूशा गया है कि रोबर्ट के खेतों की मिट्टी रेती लिए उसके खेत के लिए आदर्स फसल कौन सी होगी वहाँ पर कौन सी फसल आदャर्स होगी तो आजा फशल वहाँ पर मक्का आराम से लग जाएगा option number B right answer हो जाएगा caution number 74 तिबबत में परिवहन के तोर पर निम्दल कितमें से किस जानवर का प्रयूक किया जाता है तो परिवहन के लिए तिबबत में याक का प्रयूक किया जाता है जैसे रगस्तान में उट का प्रयूक किया जाता है वैसी तिबबत में थंडी चेतर में याक का प्रयूक किया जाता है question number 75 निम्दल कितमें से कौन सा भारत का परियावर्णी आंदोलन संगर से सीधे तोर पर पेड़ों की कटाई रोकने से संबने थे option number B यहाँ पर right answer हो जाएगा बढ़ते question number 77 की तरफ इसमें आपसे पूछा गया है वाल्मी की Tiger Reserve कहा जते थे तो वाल्मी की Tiger Reserve आपका पश्चिम चंपारन बिहार में जते थे option number B से आंसर है question number 78 78 विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है option number C right answer हो जाएगा question number 79 निम्द लिकित में से कौन सा पार्क यूनेसको की विश्व विरासत सूची में भारत का पहला मिश्व विश्व विरासत स्थल है option number D यहाँ पर सही answer हो जाएगा question number 80 निम्द लिकित में से किस राज केंसासित प्रदेश में आपको एक सिंग वाले गैंडे मतलब भारती राइनों के प्राकृतिक आवास मिलने की अधिक संभावना है तो एक सिंग वाले गैंडे आप सभी को पता है असम में काजी रंगा option number C right answer हो जाएगा question number 81 प्रत्वी के वायू मंडल से दूसरी सबसे अधिक मात्रा किस गैस की है तो प्रत्वी के वायू मंडल में दूसरी सबसे अधिक मात्रा है oxygen गैस की comment करके बताईए प्रत्वी के वायू मंडल में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है इसी question है comment box में comment करके आंसर दीजिए कौन सी गैस सबसे ज़्यादा है वायू मंडल में बातो लित निम्नलिकित में से किस प्रकार की चटान या क्या है प्रदूशक है की धारा है की घाटी है तो बातो लित जो है वो है आपकी अगने चटान option number A अगने चटान right answer हो जाएगा question number 83 निम्नलिकित में से क्या प्रत्वी के चुम्ब की चेतर के लिए उत्तरदाई है तो प्रत्वी के चुम्ब की चेतर के लिए जो आउटर क्रोड है जिसको बाहे क्रोड भी कहते है उत्तरदाई होता है question number 84 इसमें पूछा गया है भारत में किस नदी को दिहंग भी कहा जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को option number A अगला question देखे question number 85 किस बल के कारण गतिमान वस्तू है वायू और जल का प्रवाह उत्तरी गोलार्द में दाई उर और डख्चुनी गोलार्द में वायू और विक्षेपित होता है कौन सा बल है उस बल का नाम है आपका कोरी ओलिस बल option number C यहाँ पर सही आंसर हो जाए question number 86 देखे चंद्रमा डैश पिंड का उधान है तो चंद्रमा जो है अधीप्ती मान पिंड है यह क्या है सूर की रोसनी से चमकता है option number B अधीप्ती मान पिंड है question number 87 देखे वह प्रक्रिया जो प्रतवी की उपरी सत्य के भागों को खिसकाती है उभार्ती है निर्मित करती है क्या कहलाती है उस प्रक्रिया को कहा जाता है पटल विरूपन मतलब डाई एश्ट्रोफिज्म option number A पटल विरूपन सही आंसर है question है थोड़ा हटके question number 88 सतलज नदी किस दर्रे से होकर भारत में प्रविश करती है option number D कायंतरित शेल है कायंतरित चताने question number 90 निर्मित लगित में से किस राज से होकर करकर रेखा गुजरती है तो यहाँ पर जो options देखा है उसमें से आपकी मिजोरम से करकर रेखा होकर गुजरती है मिजोरम से मित्र पर गमचा जहार है इसका short form है question number 91 बहुमी का भाग जो लगबग चारों और से पी पानी से घहरा होगा लेकिन एक और से मुख्य बहुमी से जुड़ा है उसको क्या कहते है तो चारों और से पानी से घहरा है एक और से मुख्य बहुमी से जुड़ा है उसको बोलते है option number D सही आंसर हो जाएगा प्रायदीप अगला कॉशन दिखिए एक डिगरी आक्छान से लगबग कितने किलोमेटर के बरावर होती है तो एक डिगरी आक्छान से लगबग-लगबग 111 किलोमेटर के बरावर होती है option number B यहाँ पर सही आंसर है question number 93 निम्दल कितमें से किस भूपटि का या प्लेट की 2.5 से कम गती की मंदतम दर है तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा वो है आपकी उत्तरिय दुरुवी परवत परश्ट आर्केटिक रिज option number A यहाँ पर इस प्रशन के लिए सही आंसर हो जाएगा question number 95 इनमें से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा नदी दीप है तो विश्व का सबसे बड़ा नदी दीप माजूली दीप है जो कि ब्रह्मपुत नदी पर है असम में से थे option number D question number 96 देखिए सरावती नदी में निम्दल कितमें से कौन सा जहरणा निकलता है सरावती नदी से आपका जेल सप्पा option number C यहाँ पर सही answer हो जाएगा सरावती नदी से निकलता हुआ जहरणा है इसका और अन्य नाम से भी इसको जाना जाता है आपको पता होगा अगला question देखिए लेटराइड मिट्टी में परचुर मात्रा में पाया जाता है तो लेटराइड मिट्टी में परचुर मात्रा में iron oxide पाया जाता है question number 98 कुमाउं हिमाला निम्दल कितम से किन दो नदियों के बीच इस्तित है तो कुमायू हिमाला है आपका सतलज और काली नदी के बीच में option number A सही answer है question number 99 इसमें पूछा गया भूकंप तरंगों को किस उपकरण या यंत्र द्वारा record किया जाता है उसे क्या कहते हैं तो उसको बोलते हैं आपका option number A सीसमो ग्राप या भूकंप सूचक यंत्र option number A सही answer है और ये रहाज का आपका आखरी question इसके बाद आपको स्क्रीन पर इसका जो part 1 है वो शो हो जाएगा जिसने part 1 नहीं देखा देख लेना भारत का म्रदा सरविक्षन किस वर्ष में म्रदाओं के वेज्ञानिक सरविक्षन के लिए स्थापित किया गया था मतलब आपको बताना है म्रदा सरविक्षन विवाग कब स्थापित हुआ था भारत में जिसको नहीं पता लिख देना सर सौवे question का answer नहीं पता मैं comment में reply कर दूँगा जिसको पता है comment box में answer कमेंट करके बताईए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक लिए अपने ख्याल रखिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इसका पुराना वीडियो ज़रूर देख लेना स्क्रीन पर आपको आजाएगा जय हिंद जय भारत